प्रडाम बर्तिगर्ण मैं आश्टोष पांडे यूटूब के सर्वसेष्ट बक्ती मैं चैनल बक्ती मैंवा में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं बक्तों क्या आप जानना चाहते हैं कि 2008 आप के लिए कैसा रहेगा क्या आप इस वर्ष सफलता प्राप्ट कर सकेंगे क्या इस वर्ष आपको मनुवांचित फल मिलेगा इस वर्ष काम्याभी और सम्रिद्धी पाने के लिए आप क्या उपाई कर सकते हैं इन सब सवालों के उत्तर मिलेगे आपको 2008 आपके राशी फल में बगतो आज हम अपने संक में जानेगे कि साल 2018 मगर राशी के जातकों के लिए कैसा रहेगा राशी फल 2018 के अनुसार मगर राशी वाले जातकों के लिए ये वर्ष अनुकूर रहेगा यदि आपके स्वास्त जीवन पर सला डाले तो इस साल आपको साधान रहने की सला दी जाती है वहीं छात्रों के लिए ये साल अच्छा रहेगा यदि आपके आर्थिक जीवन पर नजर डाले तो इसमें आपको लाब मिलने के योग है तो चलिए विस्तार से जानते हैं कि साल 2008 में क्या कहते हैं आपके सितारे आपका लगनेश 12 भाव में है अता स्वास्त को लेकर लापरवाही उचित नहीं रहेगी शारिरिक स्वास्त के साथ साथ मानसिक स्वास्त भी अच्छा रहे इसके लिए सगरात्मक सूच जरूरी रहेगी कोशिच यही रहे कि विचारों में कुछ उल्जाव ना आए दूर की आत्रों के दौरान भी सावधानी रहने की सला दी जाती है हाला कि प्रतमभाव पर केतु के रहने के कारण इस साल बिमारी का भी ब्रह्म हो सकता है लेकि ओवराल स्वास्त समान रहेगा भावदार के कारण सरीर की उर्जा कमजोर रह सकती है हाला कि अधिक चिंता वाली कोई बात नहीं है लेकिन स्वास्त चिंतन व व्यायाम आदे जरूरी रहेगा सिक्षा के लिए ये साथ थोड़ी अधिक मैनत करने का संकेत दे रहा है सिक्षा में पूरी तरह से ध्यान नहीं लगेगा यानि बहुत अधिक कोशिच करने के बाद ही आप सिक्षा में पूरी तरह से कंसंट्रेट कर पाएंगे जो विद्यार्ती बहुत दूर रहकर या विदेश रहकर सिक्षा प्राप्त कर रहे हैं कुल मिलाकर इस साल मैनत तो अधिक लगती दिख रही है लेकिन मैनत के बाद संतोष जनक परणाम भी मिलते दिख रहे हैं इस साल आपको आर्थिक मामलों में अनुकूलता मिलती रहेगी इस साल आपके आर्थिक इस्तिती संब्रिद्ध होने के संकेत मिल रहे हैं यहां इस्तिती ब्रैस्वती आपने कर्म इस्थान पर द्रिष्टी डाल रहे हैं अता काम दंदा बढ़िया चलेगा और फ़ल सुरूप लाब लाब मिलना सौभाविक है यदि आप कोई आर्थिक निवेज भी करना चाते हैं तो आपको अनुकूलता मिलेगी सितंबर के बाद गुरू की द्रिष्टी लाब भाव पर होगी जो एक अच्छी इस्तिती है यानि कुन मिलाकर ये साल आर्थिक मामलों के लिए अच्छा रहने वाला है प्रेम बाद दांपत्य के मामले में इस वश औसाद नुकूलता नजर आ रही है प्रेम मामलों में लापरवाही बरदने की स्तिती में संबंदों में कमजोरी आ सकती है कभी कबार मन में निरस्ता के भाव आ सकते हैं जो प्रेम की कसावट में कमी का कारक बन सकता है दांपत्य जीवन मदूर बना रहेगा यदि उम्र विवां की हो चली हो तो उस मामले में सितंबर के बाद की गई पहल रंग लाएगी वर्ष के अंतिवे, प्रेम, सगाई वो विवां के सुन्दर योग बन रहे हैं कारपरपार के लिए 2008 कुछ इस्तर तक दीमा रह सकता है इसका प्रमुक कारण है कर्मिस्थान में सनी की द्रिष्टी कर्मिस्थान में सनी की द्रिष्टी होने के कारण कोई भी काम में तुलनात्मा गुरूप से अधिक समय लग सकता है यानि हर एक काम के लिए आपको अधिक समय लेकर चलना पड़ेगा कार वैपार में बीज बीज में कुछ कटिनाईयां आ सकती है शनी और गुरू दोनों के कर्म स्थान पर दिर्ष्टी होने के कारण आप नहीं नहीं योजिनाव पर कार करेंगे और सफल भी रहेंगे नौकरी में भी पदुन्नती के योग बन रहे हैं उपाय के रूप में आपको राहू गेतु की शांती का विशेश हनुष्ठान कराना चाहिए वनीमित रूप से हनमान जी की पूझा उपासना करें तो भगतों ये तहा हमारा आज कंग जिसमें हमने जाना कि साल 2018 मकर राशी वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो पर लाइक करें तदा इस पर कमेंट करें साथ इसाल अधिक भक्ती में चैनल भक्ती में मागो ज़रू सबस्क्राइब करें आगे और रोचंश के साथ उपस्तित होंगे तब तब के लिए नमसकार